दोस्तों, आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं navi app से कैसे loan लिया जाता है। दोस्तों, आज के डेट में अगर आप किसी से भी पूछेंगे कि मेरे को loan लेना है तो कोई भी आपको navi एप्लीकेशन ही बताएगा, क्योंकि navi एप्लीकेशन पर काफ़ी कम डॉक्यूमेंट दे करके loan ले सकते हैं। अगर आपका सिबिल स्कोर डाउन होता है तब भी आपको loan मिल जाता है। और सबसे अच्छा बात, ये एप्लीकेशन आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी है, तो आप इजीली इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं और loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बिल्कुल न्यू प्रोसेस में, बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेस में सीखेंगे कि navi एप्लीकेशन पर कैसे loan अप्लाई किया जाता है, उस पैसे को अपने बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करते हैं और जो भी हम loan लेते हैं उसको कैसे वापस करते हैं। तो दोस्तों, navi एप्लीकेशन से loan लेने के लिए सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आना होगा। इसका डायरेक्ट लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और comment सेक्शन दोनों जगह दे दिया हूं। आप उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप आ जाएंगे इनके वेबसाइट पे। यहाँ पे दोस्तों हम इनसे loan लेना तो सीखेंगे ही, लेकिन उससे पहले हमें इनके बारे में सभी डिटेल जानना होगा कि यहाँ से हम कितना तक का loan ले सकते हैं, loan लेने पर कितना परसेंट का ब्याज, जीएसटी चार्ज और प्रोसेसिंग फीस लगता है, यहाँ से हम loan लेते हैं तो क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है। तो ये सभी चीज़ें जब तक हम समझेंगे नहीं तब तक हमें loan लेने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो यहाँ पर देखिए, इस एप्लीकेशन के बारे में सभी चीज़ें यहाँ पर डिटेल में बताया गया है। तो इसको यहाँ पे मुश्किल से दो मिनट टाइम लगेगा, आप इसको एक बार पढ़ लेंगे, समझ लेंगे। और जब आप इसको पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं और आपको लगता है कि यहाँ से मेरे को loan लेना चाहिए, तो यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए navi का ऑफिशियल loan अप्लाई लिंक भी दिया गया है। अगर आप इस लिंक पर क्लिक करके loan अप्लाई करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपको loan मिल जाएगा। तो चलिए, मैं loan लेना चाहता हूं तो इस लिंक पर क्लिक करेंगे। अब जैसे उस पर क्लिक करेंगे उसके बाद इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे, उसके बाद ओपन करेंगे। अब जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आता है। यहाँ पर देखिए नीचे तीन ऑप्शन आएगा, होम का, डैशबोर्ड का और लॉगिन का। तो यहाँ होम पेज पर क्लिक करेंगे तो ये होम पेज पे है, तो जस्ट इसको यहाँ पे स्किप करेंगे तो आप आ जाएंगे इस एप्लीकेशन के होम स्क्रीन पर। यहाँ पे आते हैं तो अभी के समय में इसमें काफ़ी चेंजेस हुआ है, मैं आपको बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेस में दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर अभी काफ़ी चीज़ें चेंज हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए, जब आप इसके होम पेज पे आएंगे तो यहीं पर तीन ऑप्शन आएगा। आप यहाँ से हेल्थ इंश्योरेंस ले सकते हैं, होम loan और पर्सनल loan दोनों ले सकते हैं। अगर हम होम loan की बात करें तो यहाँ से होम loan को अप्लाई करेंगे और पर्सनल loan की बात करें तो यहाँ से पर्सनल loan के लिए अप्लाई करेंगे। तो चलिए इस वीडियो में हम पर्सनल loan अप्लाई करेंगे। तो जस्ट यहाँ अप्लाई now पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर चार अंक का ओटीपी आता है, ओटीपी यहाँ पे डालेंगे और वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो आप इसमें सक्सेसफुल वेरीफाई हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें पर्सनल डिटेल देना होता है।
तो यहाँ पे आप अपना फुल नेम देंगे, जो आपके पैन कार्ड पे नाम है वही नाम देना है। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, यहाँ पे पैन कार्ड नंबर डालेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें वर्क डिटेल देना होगा, तो यहाँ एम्प्लॉयमेंट टाइप पर क्लिक करेंगे और आप बताएंगे सैलरीड पर्सन है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, होम मेकर है। तो अगर आप कहीं पे जॉब करते हैं तो सैलरीड पर्सन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप अपना मंथली इनकम भरेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो इस एप्लीकेशन को फिर से हमें परमिशन देना होगा। तो यहाँ सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे और इस एप्लीकेशन को दो तीन बार परमिशन देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमारा क्रेडिट स्कोर को चेक किया जाएगा और यहाँ हमारे पैन कार्ड के बेसिस पे बताया जाएगा कि हमको यहाँ पर कितना तक का लिमिट मिल सकता है। तो यहाँ पे हम थोड़ी देर वेट करेंगे। आप जैसे ही कुछ देर वेट करते हैं तो यहाँ पे आपका Loan अमाउंट अप्रूव कर दिया जाएगा। जैसे मान लीजिए कि मैं जिनका Loan अप्लाई कर रहा हूँ उनके लिए चालीस हज़ार का Loan अप्रूव हुआ है। तो इस Loan अमाउंट को हम अपने बैंक में लेना चाहते हैं तो इसे अपने बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करेंगे? तो यहाँ पर देखिए एक हज़ार से लेकर चालीस हज़ार के बीच में आप जितना चाहें उतना तक का Loan ले सकते हैं। तो चलिए चालीस हज़ार का Loan अप्रूव हुआ है, मैं पूरा का पूरा अपने बैंक में ट्रांसफ़र करूँगा। तो यहाँ पे आप बताएंगे कि आप ये कितने मंथ के लिए लेना चाहते हैं, अठारह मंथ, बारह मंथ, नौ मंथ। तो यहाँ पर चलिए अठारह मंथ के लिए तो नहीं, मैं नौ मंथ सेलेक्ट करता हूँ। अगर आप इस एप्लीकेशन के बारे में और डिटेल चाहते हैं तो स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको प्रोसेसिंग फीस बताया जाएगा कि ये जीरो है। पहले इसमें प्रोसेसिंग फीस लगता था लेकिन अब इसको जीरो कर दिया गया है। यहाँ पे बताया जाता है कि चालीस हज़ार का Loan अप्लाई करते हैं तो ये चालीस हज़ार पूरा का पूरा आपके बैंक में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। अगर आप अपने ईएमआई का शेड्यूल देखना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके देख सकते हैं। लेकिन चलिए मैं Loan अप्लाई करना चाहता हूं तो जस्ट यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक करूंगा। अब कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको अपना बैंक अकाउंट ऐड करना होगा। तो जिस भी बैंक में आप पैसा लेना चाहते हैं उस बैंक को यहाँ पे ऐड करेंगे। तो यहाँ पे बैंक सिलेक्ट करेंगे, bank account number, IFSC code डाल करके नेक्स्ट करेंगे। अब जैसे ही बैंक अकाउंट ऐड करते हैं तो आपके बैंक में एक रुपया डाल करके चेक किया जाएगा कि आपका बैंक अकाउंट एक्टिव है या नहीं। तो यहाँ पे कुछ देर वेट करेंगे तो एक रुपया हमारे बैंक में ट्रांसफ़र किया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सक्सेसफुल हमारे बैंक में एक रुपया भेज दिया गया और हमारे बैंक को ये सक्सेसफुल वेरीफाई भी कर लिए। उसके बाद दोस्तों इसमें हमें ऑटो डेबिट सेटअप करना होगा। ऑटो डेबिट का मतलब होता है कि जो भी हम Loan लेते हैं और जो भी हमारा ईएमआई होगा तो इसमें हम अपना बैंक अकाउंट एक ऐड कर देंगे। जो भी ईएमआई का डेट है उस डेट को हमारा ईएमआई हमारे बैंक से अपने आप ही करता रहेगा, यानी हमारे ऊपर ईएमआई का कोई भी टेंशन नहीं रहेगा। तो चलिए यहाँ पे मैं ऑटो डेबिट सेटअप कर देता हूँ। तो जस्ट यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप बताएंगे कि आप ऑटो डेबिट सेटअप किससे करना चाहेंगे।
अपने डेबिट कार्ड से या फिर नेट बैंकिंग से। अगर आप नेट बैंकिंग से करते हैं तो काफ़ी ईजिली हो जाता है। वैसे एटीएम कार्ड से, डेबिट कार्ड से भी करेंगे तो भी हो जाएगा, लेकिन उसमें थोड़ा प्रॉब्लम आता है। तो यहाँ पे चलिए मैं नेट बैंकिंग से करूँगा तो इसमें टिक मार्क लगाएंगे, टर्म को एक्सेप्ट करेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप अपने नेट बैंकिंग का यूजर आईडी पासवर्ड डाल करके वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो इसमें सक्सेसफुल आपका ऑटो डेबिट सेटअप हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे मैं अपना ऑटो डेबिट सेटअप जल्दी से कर लेता हूँ। अब जैसे ही ऑटो सेटअप यहाँ पे डन करते हैं तो यहाँ पे ऑटो पे सेटअप डन लिखा हुआ आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे केवाईसी के लिए हमें एक सेल्फी अपलोड करना होता है। तो यहाँ कैमरा के आइकन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक सेल्फी अपलोड करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट, अब जैसे ही सेल्फी अपलोड करेंगे तो यहाँ पे आप बिल्कुल लास्ट स्टेप में आ जाएंगे। यहाँ पे अब हमें इस पैसे को अपने बैंक में ट्रांसफ़र करना होगा। तो यहाँ पे आप अपना जीमेल आईडी डालेंगे और इस पैसे को अपने बैंक में लेना चाहते हैं तो जस्ट यहाँ गेट लोन पर क्लिक करेंगे। अब गेट लोन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ देर वेट करना होगा और ये पैसा साथ के साथ आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो अब यहाँ पे देखिए सक्सेसफुल चालीस हज़ार रुपया हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया गया। उसके बाद दोस्तों आप आ जाएंगे इस एप्लीकेशन के होम स्क्रीन पर और जो भी आपका ईएमआई है वो ईएमआई यहीं पे शो करेगा। आप अपने लोन का सभी डिटेल देखना चाहते हैं तो यहाँ लोन डिटेल पर क्लिक करके देख सकते हैं और यहाँ पे नाउ पर क्लिक करके आप अपना ईएमआई चाहे तो पे कर सकते हैं। अगर आप पे नहीं करते हैं तो ऑटोमेटिक आपके बैंक अकाउंट से पे होता रहेगा। लेकिन अगर आप चालीस हज़ार का लोन लिए हैं, आपके पास पैसा आ जाता है, आप चाहें कि मैं एक ही बार में ये सारा पैसा वापस कर दूं तो आप यहाँ पे नाउ पर क्लिक करके टोटल पैसा गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, नेट बैंकिंग किसी से भी ये पैसा वापस कर सकते हैं। अगर आप यहीं पर होम लोन अप्लाई करना चाहें तो यहीं होम लोन का ऑप्शन आएगा। जस्ट यहाँ अप्लाई पर क्लिक करेंगे और होम लोन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है navi app, आप इसमें इस तरीके से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इस पैसे को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं।